नमस्कार, capital TV Uttar Pradesh देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं बबीता। Uttar Pradesh में विधानसभा चुनाव होने हैं और सत्ता पर काबिज होने के लिए सभी सियासी दल अपने वादों का पिटारा खोल रहे हैं। वहीं सभी राजनीतिक दलों की नजर राज्य के साढ़े छह करोड़ वोटों पर टिकी हुई है। लिहाजा सभी सियासी दल इन वोटरों को लुभाने के लिए तरह-तरह के वादे भी कर रहे हैं। राज्य में जहां सत्ताधारी BJP टैबलेट और laptops देने की तैयारियों में है, तो वहीं Samajwadi Party भी चुनाव के बाद अपनी सरकार में युवाओं को कई तरह के तोहफे देने का वादा कर रही है, जबकि Congress युवा महिलाओं को लुभाने के लिए scooty और स्मार्टफोन देने का ऐलान कर चुकी है। अगर आंकड़ों की बात की जाए तो आंकड़ों के मुताबिक राज्य में युवा वोटर राज्य के कुल मतदाताओं का लगभग 45% है और ये मतदाता 18 से 40 साल की आयु वर्ग के हैं। BJP हो या फिर SP या फिर Congress, सभी दल इन युवाओं को लुभाने के लिए कड़ी मेहनत कर रहे हैं और तरह-तरह के वादे भी कर रहे हैं। असल में 2014 के लोकसभा चुनाव में केंद्र की सत्ता में नरेंद्र मोदी को स्थापित करने में युवाओं का बड़ा योगदान रहा। लिहाजा राजनीतिक दल इन वर्ग को अपनी ओर आकर्षित करने के लिए सियासी वायदे कर रहे हैं। अगर बात राज्य में पिछले चुनावों की की जाए तो 2012 में यूपी में Akhilesh yadav की ताजपोशी में युवाओं की बड़ी भागीदारी रही थी, जबकि 2017 के विधानसभा चुनाव में युवाओं ने BJP को वोट दिया और राज्य में उसकी सरकार बनी। वहीं 2019 के लोकसभा चुनाव में युवाओं ने BJP की नीतियों से प्रेरित होकर उनके पक्ष में मतदान किया था। अगर देखा जाए तो देश के साथ ही राज्य सरकार भी युवाओं पर फोकस कर रही है ताकि राज्य की सत्ता पर फिर से काबिज हुआ जा सके। लिहाजा सरकार इसी बीच तरह-तरह की घोषणाएं युवाओं के लिए कर रही है। जानकारी के मुताबिक राज्य में 14 करोड़ 40 लाख से भी ज्यादा कुल मतदाता है और इसमें 45% युवा वोटर है। अगर बात राज्य की सत्ताधारी BJP की की जाए तो राज्य की योगी आदित्यनाथ सरकार अटल बिहारी वाजपेयी के जन्मदिन से युवाओं को स्मार्टफोन और टैबलेट बांटने जा रही है और इसे BJP की युवा वोटर को लुभाने की कोशिश के तौर पर भी देखा जा रहा है। वहीं दूसरी ओर Congress महासचिव Priyanka Gandhi Vadra युवाओं से 20 लाख नौकरियां देने का वादा कर चुकी है और उन्होंने राज्य में सरकार बनने के बाद इंटर पास लड़कियों के लिए स्मार्टफोन और स्नातकों के लिए scooty देने का वादा किया है। इस कड़ी में SP मुखिया Akhilesh yadav भी पीछे नहीं है। Akhilesh yadav अपने चुनाव प्रचार को युवाओं पर फोकस कर रहे हैं और उनकी रैलियों में युवा वर्ग की भीड़ भी देखी जा रही है। वहीं BSP भी इस मामले में पीछे नहीं है और वो यूपी से पलायन रोकने के लिए सत्ता में वापसी पर युवाओं को नौकरी देने का वादा कर रही है। कैपिटल टीवी फिलहाल के लिए बस इतना ही। यूपी की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।